दोस्तों मार्केट में OnePlus की टीवी लांच हो चुकी है और साथी साथ यहाँ पर रियल मीनी भी उसकी टीवी लांच कर दी है तो और कन्फूशन यहाँ पर भढ़ जाता है कि भाई हमें कौन सी टीवी खरीनी चाहिए क्योंकि दोनों ही टीवी को अगर मैं सबसे पहले कंपेर क चाहिए या नहीं तो इस वीडियो में हम दोनों ही टीवी कंपेर करेंगे बताएंगे सारी डीटेल्स इसी के साथ ही सथ फाइनल कंक्लूजन दो का कौन सी टीवी आपको खरीदनी चाहिए तो वीडियो होने यहाँ बहुत धमाके दार तो वीडियो को शुरू करते है लेक तो दोस्तो इस comparison को शुरू करते हैं और यहाँ पर एक तरफ रख लेते हैं Realme के 43 inch TV को हाला कि इसमें बहुत सारे variant और भी आते हैं लेकिन यहाँ पर मैंने benchmark बना है 43 inch के variant को और दूछरी तरफ रख लेते हैं Y1 40 inch TV को और सबसे पहले बात करते हैं display और panel के बारे में बात करें यहाँ पर Realme के resolution display और panel के बारे में तो यह TV आती है 4K resolution के साथ और जहां तक सवाल है panel का तो यह TV आती है IPS panel के साथ मतलब बहुत ही बनिया view angles 10 bit panel दिया गया इसका मतलब है कि आपको 1 million से भी ज़्यादा color देखने को मिल जाएंगे साथ ही साथ direct LED backlighting source दीगे HDR10 और HLG को सपोर्ट करती है साथ ही साथ यहाँ पर Dolby Vision का भी सपोर्ट आपको देखने मिल जाएगा इस TV में और यहाँ पर आपको एक जो anti-SD color gamut है वो 83% तक सपोर्ट करता है दूसरी दरफ बात करें OnePlus की TV में तो वहाँ पर आपको फुल SD का resolution देखने मिल जाएगा और जहां तक सवाल है पैनल के बारे में तो वहाँ पर आपको VA पैनल देखने मिल जाएगा VA पैनल उतने बढ़िया वी एंगल्स नहीं प्रवाइड करते लेकिन contrast ratio काफी अच्छा होता है VA पैनल का और जहां तक सवाल है कलर गामेट का तो वहां पर आपको 93% NTSC कलर गामेट देखने को मिल जाएगा और जहां तक सवाल है backlighting source के बारे में तो direct LED backlighting source इस TV में आपको देखने को मिल जाएगी और साथी साथ बात करें बारे में तो यहां पर आपको 240 NTSC की brightness देखने मिल जाएगी साथ ही साथ जो contrast ratio 4000-1 का देखने को मिलने वाला है और यहां पर जो refresh rate दिया गया है 60 Hz का दिया गया है जो आपको same to same देखने को मिलने वाला है Realme TV में और बात करें दोनों TV के build quality looks और design के बारे में तो looks में दोनो तो नहीं बूलूँगा thin bezel आपको देखने को मिल जाएगा लेकिन दोनों TV में जो difference आता है tabletop stand का है जहां पर Realme का जो tabletop stand है थोड़ असा look में different है और build quality के बात करो तो build quality में दोनों TV जो है लगपक same है plastic की बनी है लेकिन जो plastic के quality है काफी premium आपको देखने को मिलती है और comparison मे आगे बड़े और बात करते हैं दोनों TV के sound output और sound technology के बारे में तो Realme की TV में आपको 24 watt का sound output सुनने को मिल जाएगा और जो sound technology है Dolby Atmos का दिया गया है और दूथरी दरह बात करें OnePlus की TV में तो वहां पे आपको 20 watt का sound output दिया गया है थोड़ा सा कम है और जो sound technology है Dolby Audio का दिया ग यहां पे यह आ जाता है कि OnePlus की जो TV है सिर्फ और आपको देती है 1GB का RAM 8GB का internal storage और Realme की TV आपको देती है 2GB का RAM 16GB का internal storage जो की बहुत important role play करता है Android operating system में क्योंकि जतने जादा storage आपको मिलेगा और RAM मिलेगा उतना बढिया होगा Android operating system के साब से क्योंकि काफी apps और games आपको देख करें को उतना जितना ज्यादा होगा उतना अच्छा है तो OnePlus में यहां पे सीधा सीधा माइनस पॉइंट दिख रहा है कि यह बहुत ही कम दे रहे हैं आपको दोनों TV में एक अच्छी बात हो कि दोनों TV आती है built-in Chromecast के साथ और जहां तक सवाल है OTT platforms को कौन सा चलेगा कौन स अच्छा नहीं चलेगा तो यह Android operating system में सब कुछ चलने वाला है Amazon Prime, Netflix, Hotstar, Z5 जो भी पॉपुलर एप से आपको प्रेइंस्टॉल दिखने मिल जाएंगे दो के दोनों TV में बात करें दोनों TV कनेक्टिविटी ऑप्शन के बारे में पर तो Realme TV में आपको 3 HDMI port और 2 USB port देखने मिल जाएंगे उसमें से 1 port HDMI port वाला जो है ARC port है और Dual Band Wi-Fi को सपोर्ट करती है यह TV और यहां पर आपको 1 minus point देखने को मिल जाएगा सबी ports यहां पर आपको मिल जाएंगे जितने भी required होते लेकिन एक port नहीं मिलेगा जो है 3.5 mm का jack वो आपको Realme TV में देखने को नहीं मिलेगा OnePlus की TV में तो यहां पर आपको 2 HDMI port और 2 USB port दिखने मिल जाएंगा और दोनों में से एक भी port दोनों में से एक भी port आर्क port नहीं है तो कोई भी home theater या फिर connect नहीं कर पाओगे आप इस TV में इस चीज़ का आप ध्यान रखिये इसी के साथ ही साथ एक और चीज़ कहना चाहूँगा यहां पर भी आपको 3.5 mm jack नहीं मिलेगा और single band wifi दिया गया है तो ports के मामले में यहां पर सीधा सीधा समझ में आ रहा है कि OnePlus की TV मार्क खा रही है जो कि आज के तारिक में बहुत ज्यादा important हो चुका है और जो अगला difference होगा दोनों ही TV को compare करें तो यहां पर picture engine का आ जाता है और अब बढ़ते हैं comparison में आगे बार बात करते हैं दोनों ही TV के remote के बारे में तो दोनों ही TV में आपको एक minimalistic design वाला remote देखने को मिल जाएगा voice unable remote है Google Assistant को support करता है voice command के थुरू आप TV को control कर सकते हो यह चीजे आपको दोनों ही TV में देखने को मिल जाएगी तो यहां पर कोई भी complaint नहीं सब कुछ 10 on 10 लेकिन एक फरक है display को लेकर जहां पर आपको realme की TV में देखने मिल जाएगा TUV low blue light certification जिसके थुरू आपको eye co protection मिलता है आपकी आखे खराब नहीं होती जादा time तक पी आप TV देखते हो ऐसा certification का कहना है तो यह आपको realme की TV में मिलेगा लेकिन OnePlus में ऐसा कुछ भी नहीं है और अब यहां पर बात करते हैं warranties के बारे में तो realme की TV में आपको मिल जाएगी one year की comprehensive warranty और दो साल की पैनल पे warranty अगर आपको पैनल पे दो साल extra मिल रहा है मतलब बहुत ही पणिया offer होगा मेरे हिसाब से और बात करने कुछ और चीजों के बारे में तो यहां पे दोनों ही TV में box content में लगपक जो आपको regular मिलता है सब कुछ मिलता है लेकिन wall mount दोनों ही TV में नहीं मिलेगा तो यहां पे आपको एक extra costing बढ़ जाती है अगर आप यह TV लेने का प्लान करें और जहां तक सवाल है मेरे conclusion के बारे भी कौन सी TV ले तो मैं आपको recommend करूंगा at least आप 6000 रुपे दीजिए और एक realme की 4K TV लीजिए क्योंकि यहां पे बहुत सारे reason आ जाते है पहला number 4K resolution है IPS panel है और इसी के साथी साथ extra warranty मिल रही है और बहुत सारे parameter मतलब picture quality भी आपको बढ़िया देखने को मिलेगी तो इसे बहुत सारे parameter है जिसके वैसे मैं आपको recommend करूंगा आप OnePlus TV न लेकर realme की लीजिए क्योंकि यहां पे आपको बहुत ही बढ़िया deal मिल रही है और कुछ cards वेगर अपलाय करते हो credit card वेगर तो आपको अच्छा-खास discount भी मिल जाएगा तो description में मैंने links दाल दिये वहां से जाके check out करनीजिए इसी के साथ ही साथ आपका कोई भी सवाल सुझा और राय हो तो लिखिए comment section में कोशिच करेंगे आपके सारे सवालों का जवाब दे सकें तो इस वीडियो को आप खतम करते हैं मिलेंगे अगले वीडियो में बहुत ही हपपी कैट बाइब बाइब